Hello students, welcome to Pluripotent. इस वीडियो में हम जानेंगे सेशन 2024-25 के लिए UP Polytechnic के एडमिशन फॉर्म्स आ गए हैं, इसमें कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या क्या चाहिए होती है, कौन फॉर्म भर सकता है, कितनी फीस है, फॉर्म की डेट कब से कब तक है, एग्जाम कब होगा और काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी। तो सारी जानकारी हम देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर आपको यहाँ पर एडमिशन कैरियर रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस मिलती रहती हैं। तो let's start the video. So ये हमारे पास इन्फॉर्मेशन ब्रोशर है फॉर द सेशन 2024। तो एग्जाम होगा, एग्जाम होगा 16 मार्च 2024 से 22 मार्च 2024 तक। इनके बीच में जो एग्जाम है वो होंगे। बहुत सारे कोर्सेज हैं तो अलग-अलग डे पे अलग-अलग एग्जाम होगा। जो इसमें ग्रुप्स हैं, group A, group E, group B से लेकर एल तक, ग्रुप के वन से लेकर के एट तक। तो इसमें अलग-अलग ग्रुप में अलग-अलग कोर्सेज हैं। अभी देखेंगे हम कि कौन से ग्रुप में क्या-क्या कोर्सेज होते हैं। जब आपको फॉर्म भरना है तो उसमें आपको ग्रुप सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। सो जो भी फॉर्म आप भरना चाहते हैं उसका आप ग्रुप सेलेक्ट करना, एग्जाम उसी के अकॉर्डिंग फिर आएगा। तो एग्जाम जो है वो 16/3/2024 से लेकर 22/3/2024 तक, 16 मार्च से 24 मार्च के बीच में होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए आपको जो JEECUP की वेबसाइट है, that is J double E C U P dot admission dot nic dot in, यहाँ पर जाके आपको अप्लाई करना है। एप्लीकेशन की लास्ट डेट है 29 फरवरी। ये हमारे पास टाइम टेबल है। तो यहाँ देख सकते हैं जो ओपनिंग ऑफ एडमिशन है 8 तारीख से एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो गए हैं। इसके अलावा लास्ट डेट जो है वो 29 फरवरी है। एडमिट कार्ड जो है वेबसाइट पे 10 मार्च को अपलोड कर दिया जाएगा। जितने भी ग्रुप हैं, group A, group E, group B से लेकर एल और के वन से के एट, उनके एग्जाम 16 से लेकर 22 मार्च तक होंगे। एग्जाम का रिजल्ट है, एग्जाम का रिजल्ट आएगा 8/4/2024 को, 8 अप्रैल को एग्जाम का रिजल्ट आ जाएगा। काउंसलिंग शेड्यूल है जो तीनों राउंड में काउंसलिंग होगी। इसके अलावा जो स्टे वैकेंसी राउंड होगा 25/5/2024 से जो काउंसलिंग है वो स्टार्ट होगी और एडमिशन जो है पूरा एडमिशन का क्लोजर वो हो जाएगा 15/8/2024 में। सो ये तो हमने देख लिया कि 16 से 22 मार्च तक जो एग्जामिनेशन होंगे। इसके अलावा वेबसाइट आपको बता ही दी है और ये हमारे ग्रुप्स हैं। इसके अलावा जो इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि अगर एक कैंडिडेट एक से ज़्यादा जो फॉर्म में भरना चाहता है तो उसमें क्या होगा, वो अलग-अलग फॉर्म में भी अप्लाई कर सकते हैं और मैक्सिमम 4 कोर्स के लिए अप्लाई किया जा सकता है। जो ये ग्रुप दे रखे हैं, group A, E one, E two, group B और एल टू के, इन चारों में फॉर्म भर सकते हैं, मगर आपको फीस जो है वो सबके लिए अलग-अलग पे करनी पड़ेगी और अलग-अलग फॉर्म भरा जाएगा अगर आप एक से ज़्यादा ग्रुप्स के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। जो फॉर्म की फीस रहेगी, जनरल और ओबीसी के लिए फीस रहेगी 300। इसके अलावा जो एससी एसटी कैटेगरी है उसके लिए फीस रहेगी 200 रुपये। टोटल कॉलेजेस जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसमें कितने हैं? सो गवर्नमेंट का टोटल 147 कॉलेज हैं। इसके अलावा जो गवर्नमेंट एडेड हैं वो है 18 हैं। इसके अलावा जो प्राइवेट हैं वो 1874 जो कॉलेजेस हैं वो प्रेजेंट हैं।
और टोटल 77 कोर्सेज में जो एडमिशन है वो होगा। अब कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं? सो जो एडमिशन है मैक्सिमम केस में जिन्होंने अपना टेन प्लस टू यूपी से पास किया है, मैक्सिमम केस में एडमिशन जो है उन्हीं का होगा। इसके अलावा अगर एडमिशन के बाद कोई सीट बचती है तो उस केस में जो बाहर के कैंडिडेट्स हैं उनको भी यहाँ पर मौका दिया जाएगा कि वो लोग भी एडमिशन ले सकते हैं। मगर बेसिकली जो यूपी से जिन्होंने अपना टेन प्लस टू पास किया है उन्हीं के लिए ये फॉर्म अवेलेबल है या वो लोग इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब देखते हैं कि कोर्सेज कौन कौन से अवेलेबल हैं और वहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है वो क्या क्या चाहिए होती है। तो सबसे पहले देखेंगे हम कि अगर आपने टेन प्लस टू जो इंटरमीडिएट है ट्वेल्थ पास कर रखी है तो ट्वेल्थ पास के बेस पे आप कौन कौन से फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। सो इनमें से सबसे पहला जो फॉर्म आता है वो आता है group E diploma in pharmacy. So अगर आप डी फार्मा करना चाहते हैं तो उस केस में जो कोर्स है टोटल ड्यूरेशन रहेगा कोर्स का दो साल। इसके अलावा जो टेन प्लस टू है ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से। किसी भी स्ट्रीम से आपने पास किया हो ट्वेल्थ, आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। इसमें दो ऑप्शन होते हैं, एक तो होता है ई वन और एक होता है ई टू। तो जो ई वन कैटेगरी है वो पी सी बी वालों के लिए है और जो ई टू कैटेगरी है वो पी सी एम वालों के लिए है। जो पेपर आएगा वो दो सेक्शन में होगा, सेक्शन ए सेक्शन बी। जो सेक्शन ए होगा उसमें पचास परसेंट क्वेश्चन रहेंगे फिजिक्स और केमिस्ट्री से। इसके अलावा जो सेक्शन बी रहेगा उसमें पचास परसेंट क्वेश्चन ई वन के लिए रहेंगे बायो वालों के लिए और पचास परसेंट क्वेश्चन होंगे मैथ से, ई टू के लिए होगा मैथ्स। जो दूसरा कोर्स आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हैं वो है दो ईयर का diploma modern office management and secretarial practice. इसके अलावा library and information science, ये दो कोर्स हैं जो कि आप कर सकते हैं ट्वेल्थ के बाद दूसरे नंबर का। ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपको, किसी भी स्ट्रीम से हो। और जो पेपर आएगा उसमें क्या क्या आएगा, कॉम्प्रिहेंशन है तीस परसेंट क्वेश्चन रहेंगे उससे। इसके अलावा रीजनिंग और इंटेलिजेंस इससे रहेंगे पैंतीस परसेंट क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एबिलिटी इससे रहेंगे दस परसेंट और जनरल अवेयरनेस इससे रहेंगे पच्चीस परसेंट क्वेश्चन। सो ये हुआ ग्रुप डी, दूसरा कोर्स जो कि आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हैं। तीसरा कोर्स जो आप ट्वेल्थ के बाद कर सकते हैं वो है diploma in hotel management and catering technology. Hotel management में जो लोग जाना चाहते हैं तो वो लोग ये कर सकते हैं। तीन साल का कोर्स है और एलिजिबिलिटी इसकी ट्वेल्थ है। जो इसमें पेपर आएगा वो आप देख सकते हैं किस किस कैटेगरी से कितने कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा अगर आप एयरक्राफ्ट में जाना चाहते हैं तो उस केस में जो ग्रुप आई है, ग्रुप आई का फॉर्म आपको भरना है। इसमें कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, diploma in aircraft maintenance engineering, diploma in aircraft maintenance engineering avionics और aircraft maintenance engineering helicopter and power plants. ये सारे कोर्स जो हैं वो तीन साल के हैं। टेन प्लस टू आपको पास होना चाहिए और आपके पास जो सब्जेक्ट होने चाहिए वो होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ। सो जिन्होंने अपना ट्वेल्थ पीसीएम से पास किया है सिर्फ वही लोग इसमें एडमिशन ले सकते हैं। जो पेपर आएगा पेपर में फिफ्टी परसेंट रहेगा मैथ्स, और जो 50% रहेगा वो रहेगा फिजिक्स और केमिस्ट्री। सो ये इंजीनियरिंग डिप्लोमा है तो सिर्फ ये वही कर सकते हैं जिन्होंने अपना ten plus two science stream से पास किया है with P C M S subject. इसके अलावा जो वेरियस डिप्लोमा चलते हैं इंजीनियरिंग के, उसमें अगर आप टेंथ के बाद तो एडमिशन ले ही सकते हैं। इसके अलावा अगर आप प्लस टू के बाद एडमिशन लेना चाहते हैं तो उस केस में आप सेकेंड ईयर में एलिजिबल होंगे एडमिशन के लिए। उसके लिए जो ग्रुप के है, ग्रुप के सेलेक्ट करना पड़ेगा आपको, जो फॉर्म भरना पड़ेगा वो ग्रुप के का भरना पड़ेगा। तो इसमें एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब देखेंगे पार्ट टू कि टेंथ क्लास के बाद अगर इंजीनियरिंग डिप्लोमा में एडमिशन लेना है तो वहाँ पर कौन कौन सी ब्रांचेस अवेलेबल हैं। तो तीन साल का टोटल ड्यूरेशन रहेगा जो कि टेंथ क्लास के बाद इंजीनियरिंग डिप्लोमा के लिए एडमिशन होंगे। सो उसमें diploma in technology, agriculture engineering, fashion and garment design, home science, textile design, textile design printing, ये सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसमें से जो होम साइंस है ये टू इयर्स का है, बाकी सारे जो कोर्सेज हैं वो तीन साल के डिप्लोमा कोर्सेज हैं। जो एग्जाम का पैटर्न होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एग्जाम का पैटर्न में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग है वो ग्रुप ए में आएगा। इसके अलावा जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग है it is in group B. जो fashion, home science, textile design है ये आएगा ग्रुप सी में। तो जिस भी ग्रुप में आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो उस ग्रुप के अकॉर्डिंग जो फॉर्म है वो भर सकते हैं। इसके अलावा आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है और उसके बाद आप कोई पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर फॉर्म है। So post graduate diploma in tissue culture biotechnology में ग्रुप एफ का फॉर्म भर सकते हैं जिनको ये करना है, जिसमें बीएससी चाहिए होती है बायोलॉजी, केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री से। और जो एग्जाम का पैटर्न है वो यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे। इसके अलावा बहुत सारे पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा भी हैं, जो स्नातकोत्तर डिप्लोमा होता है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, वो बहुत सारे कोर्सेज में यहाँ पर अवेलेबल है और एक से दो साल के बीच में जो उनकी कोर्स ड्यूरेशन है वो है। उसके लिए सिंपल चाहिए होता है ग्रेजुएशन। सो अगर आप ग्रेजुएशन के बाद यहाँ पर लेना चाहते हैं एडमिशन तो आप फॉर्म भर सकते हैं। क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे? सो ये रहे हमारे English comprehension, numerical ability, reasoning, general intelligence और जनरल अवेयरनेस, इनसे पूछे जाएंगे क्वेश्चन। अब कोर्सेज कौन कौन से अवेलेबल हैं जो कि आप बैचलर्स के बाद कर सकते हैं वो देखते हैं। So PG diploma in computer application, PG diploma in marketing and sales management, customer service management, beauty and health care, tourism and travel management, advertising and public relation, textile design, fashion design, communication, computer hardware and networking, web designing and PG diploma in accountancy with accounts and taxation. इसके अलावा retail management, cyber security, IoT, internet of things, data science and machine learning और ड्रोन टेक्नोलॉजी। सो ये टोटल हमारे पास सेवनटीन कोर्सेज हैं जिनमें अंडर ग्रुप जी, जो जी ग्रुप है उसके अंदर फॉर्म भरना है। सो अगर आपने बैचलर्स कर रखा है और आप फॉर्म भरना चाहते हैं इन सब कोर्सेज के लिए तो आप जो ग्रुप जी है उसको करेंगे सेलेक्ट। जो कोर्स का ड्यूरेशन है एक साल और दो साल, जो कोर्स के सामने लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। इसके अलावा जो ग्रुप एल है post diploma in industrial safety, तो एक वर्ष का है ये, और उसमें या तो आपने इंजीनियरिंग कर रखी हो, बी बी टेक या बीएससी कर रखी हो, भौतिक विज्ञान या रसायन विज्ञान, फिजिक्स या केमिस्ट्री से, साथ में दो साल का जो एक्सपीरियंस है वो भी है, तो उस केस में आप ये जो post diploma in industrial safety है इस कोर्स में कर सकते हैं एप्लीकेशन। जो एग्जामिनेशन रहेगा उसमें जो पूछा जाएगा वो यहाँ पर दे रखा है, तो आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों ने आईटीआई कर रखा है टेंथ के बाद और वो लोग लेना चाहते हैं लेटरल एंट्री इंजीनियरिंग कोर्सेज में, सो उसके लिए भी सीटें हैं। सो यहाँ पर आइए आप देख सकते हैं कि डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग जो लेटरल एंट्री है आफ्टर द आईटीआई वो कौन कौन सी है और किस किस ब्रांच में अवेलेबल है, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं एज की। सो जो मिनिमम एज है वो होनी चाहिए फोर्टीन ईयर्स, चौदह साल से कम एज नहीं होनी चाहिए, और एक सात दो हज़ार दस इसके बाद के जितने भी लोग हैं वो लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। जो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा है उसके लिए जो पर्सन है उसको कलर ब्लाइंड नहीं होना चाहिए। अगर कलर ब्लाइंडनेस है तो उस केस में जो एडमिशन है वो उस कोर्स में नहीं हो सकता, दूसरे कोर्स में मिल सकता है एडमिशन, मगर जो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग है उसमें एडमिशन नहीं मिलेगा। तो जब मेडिकल फिटनेस होगा तो उस केस में ये देखा जाएगा कि कलर ब्लाइंड है या नहीं है। फॉर्म भरने के लिए आपको चाहिए होगा एक वैलिड मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी, क्योंकि जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो ओटीपी वगैरह वो सब उसी पे आएगा। इसके अलावा अगर आपको कोई परेशानी वगैरह हो रही है फॉर्म भरने में या कोई और दिक्कत है तो उस केस में आप इन नंबरों पे फ़ोन कर सकते हैं और जो अपनी परेशानी है उसका सोल्यूशन ले सकते हैं, या आप इस मेल पे मेल कर सकते हैं। जो रिजर्वेशन है वो रहेगा जो उत्तर प्रदेश की गाइडलाइंस है रिजर्वेशन की, उसके अकॉर्डिंग जो है रिजर्वेशन वो मिलेगा। ऑनलाइन जो प्रोसेस है वो आठ से उनतीस फरवरी के बीच में होगा, ये बता दिया है आपको। तो टोटल तिरपन दिन का समय है जो दिया गया है फॉर्म को भरने के लिए। सो जो क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे MCQ type, multiple choice question, जिसमें से आपको जो एक ऑप्शन है वो करेक्ट होगा। दूसरी बात क्या है कि इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आपने क्वेश्चन गलत भी किया है तो उस केस में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो सारे ही क्वेश्चन करके आने हैं। सो ये थी जानकारी UP Polytechnic के बारे में फॉर द सेशन 2024-25। तो अगर आप भी फॉर्म भरना चाहते हैं तो लास्ट डेट का वेट ना करें, जल्दी से जल्दी फॉर्म भर दें और लग जाएं तैयारी में। मिलते हैं फिर किसी नई इन्फॉर्मेशन नए वीडियो के साथ। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.